से। अडानी समूह ने कहा, कंपनियों की बैलेंस शीट बेहद मजबूत और कारोबारी योजना पूरी तरह से वित्तपोषित। सौरभ शर्मा द्वारा किया गया। गौतम अदानी के नेतृत्व वाले पोर्ट टू पावर समूह ने अमेरिका स्थित लघु विक्रेता हिंडनबर्ग रिसर्च की एक स्टिंगिंग रिपोर्ट के बाद अपनी समूह कंपनियों के शेयरों की भारी बिक्री के कारण अपने बाजार पूंजीकरण का लगभग आधा हिस्सा खो दिया है। अदानी समूह ने सोमवार को कहा कि उसकी प्रत्येक कंपनी की बैलेंस शीट बहुत स्वस्थ थी और उसके पास मजबूत कॉर्पोरेट प्रशासन और सुरक्षित संपत्ति है। समूह के एक प्रवक्ता ने कहा, हमारे पास उद्योग अग्रणी विकास क्षमताएं, मजबूत कॉर्पोरेट प्रशासन, सुरक्षित संपत्तियां, मजबूत नकदी प्रवाह और हमारी व्यावसायिक योजना पूरी तरह से वित्त पोषित है। ये भी पढ़े, पहले से ही अदानी शेयरों पर हिंडनबर्ग प्रभाव की जांच कर रहा है, सेबी ने सुप्रीम कोर्ट को बताया। गौतम अदानी के नेतृत्व वाले पोर्ट टू पावर समूह ने अमेरिका स्थित लघु विक्रेता हिंडनबर्ग रिसर्च की एक स्टिंगिंग रिपोर्ट के बाद अपनी समूह कंपनियों के शेयरों की भारी बिक्री के कारण अपने बाजार पूंजीकरण का लगभग आधा हिस्सा खो दिया है। हिंडनबर्ग रिपोर्ट, जिसने शेल फर्मों की एक लहर का उपयोग करके स्टॉक हेरफेर और धोखाधड़ी के समूह पर आरोप लगाया, विदेशी बैंकों जैसे credit Suisse, city group और स्टैंडर्ड चार्टर्ड और रेटिंग एजेंसी मूडीज द्वारा कार्रवाई की एक श्रृंखला शुरू की। बैंकों ने अदानी समूह के बॉन्ड को संपार्श्विक के रूप में स्वीकार करना बंद कर दिया और रेटिंग एजेंसी ने समूह की चार कंपनियों के आउटलुक को डाउनग्रेड कर दिया, जिससे निवेशकों का विश्वास हिल गया, जिसके कारण अदानी समूह के शेयरों में उच्च अस्थिरता पैदा हो गई। ब्लूमबर्ग न्यूज ने सोमवार को बताया कि इन घटनाक्रमों से प्रभावित होकर अदानी समूह ने अपने राजस्व वृद्धि लक्ष्य को 50 प्रतिशत तक घटा दिया है और पूंजीगत व्यय में कटौती करने की योजना बना रहा है। राजस्व वृद्धि लक्ष्य में कटौती और नए पूंजीगत व्यय को कम करने की योजना के बारे में पूछे जाने पर प्रवक्ता ने कहा कि अदानी समूह की कंपनियों के पास मजबूत नकदी प्रवाह है और हमारी व्यावसायिक योजना पूरी तरह से वित्त पोषित है। परेशान समूह ने आगे कहा कि मौजूदा बाजार में स्थिरता आने के बाद प्रत्येक इकाई अपनी पूंजी बाजार रणनीति की समीक्षा करेगी। इसने कहा कि शेयरधारकों को बेहतर रिटर्न देने के लिए अपने पोर्टफोलियो की निरंतर क्षमता में विश्वास था। अदानी समूह की प्रमुख कंपनी adani enterprises मंगलवार 14 फरवरी को तीसरी तिमाही के अपने वित्तीय नतीजे जारी करेगी।